सिखों से बड़ा हिंदू कोई नहीं। सिख हिंदुओं के सिर के ताज हैं, सनातन के सिर के ताज हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के बच्चों को दीवार में चिनवा दिया, लेकिन सनातन से समझौता नहीं किया। अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी के रहते हुए इस देश का बाल बांका नहीं हो सकता है। मगर अफसोस की बात यह है कि जो भारत में नरेंद्र मोदी जी का विरोध करती हैं पार्टियाँ, वो सब खालिस्तान के साथ खड़ी हैं। rahul Gandhi हों या अखिलेश यादव हों, तेजस्वी यादव हों या कोई और नेता हो, इनका साथ, इनका समर्थन खालिस्तानियों को है। खालिस्तानियों का समर्थन कौन करता है? rahul Gandhi. पाकिस्तानियों का समर्थन कौन करता है? rahul Gandhi. rahul Gandhi सनातन को बांटना चाहते हैं। कनाडा में जो हुकूमत है वो कनाडा की हुकूमत नहीं है, वो खालिस्तानियों की हुकूमत है। और ये जो खालिस्तानी हैं ये आतंकवादी हैं, ये हमारे देश के दुश्मन हैं, क्योंकि ये सिख धर्म, सिख पंथ के मानने वाले नहीं हो सकते। सिख पंथ तो वो पंथ है जिन्होंने सनातन की रक्षा के लिए अपने बलिदान दिए। सिखों से बड़ा हिंदू कोई नहीं। सिख हिंदुओं के सिर के ताज हैं, सनातन के सिर के ताज हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के बच्चों को दीवार में चिनवा दिया, लेकिन सनातन से समझौता नहीं किया। तो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का नाम लेकर के, सिख पंथ का नाम लेकर के, खालिस्तान का नाम लेकर के, खालसा का नाम लेकर के, और ये देश को तोड़ना चाहते हैं। मैं बता देना चाहता हूँ इन तमाम लोगों को कि देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, देश के गृह मंत्री अमित शाह हैं, और अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी के रहते हुए इस देश का बाल बांका नहीं हो सकता है। मगर अफसोस की बात यह है कि जो भारत में नरेंद्र मोदी जी का विरोध करती हैं पार्टियाँ, वो सब खालिस्तान के साथ खड़ी हैं। ये सारी पार्टियाँ, इनके नेता, इनको कनाडा में जो हिंदू मंदिरों पर हमला हो रहा है, एक ने भी उसकी निंदा नहीं की है। इसका मतलब है कि rahul Gandhi हों या अखिलेश यादव हों, तेजस्वी यादव हों या कोई और नेता हो, इनका साथ, इनका समर्थन खालिस्तानियों को है।
गुरुजी, गिरिराज सिंह ने कहा है कि जिस तरीके से बांग्लादेश पर हिंदुओं के साथ अत्याचार हो रहा है, rahul Gandhi भी हिंदुस्तान में ऐसा ही कुछ करना चाहते हैं वक्फ बोर्ड के नाम पर।
देखिए, rahul Gandhi एक एबनॉर्मल पर्सन है, एक एबनॉर्मल इंसान है, और उनका जो स्वभाव है वो अराजकतावादी है, वो एनार्किस्ट है। भारत को जो भी तोड़ने की बात करेगा, भारत के खिलाफ जो बोलेगा, rahul Gandhi उसका समर्थन करेंगे। भारत तेरे टुकड़े होंगे जो नारा लगता है, उसका समर्थन कौन करता है? rahul Gandhi. खालिस्तानियों का समर्थन कौन करता है? rahul Gandhi. पाकिस्तानियों का समर्थन कौन करता है? rahul Gandhi. rahul Gandhi सनातन को बांटना चाहते हैं, rahul Gandhi हिंदुत्व को खत्म करना चाहते हैं, rahul Gandhi इस देश को तोड़ना चाहते हैं, rahul Gandhi भारत का विभाजन चाहते हैं। rahul Gandhi को शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए rahul Gandhi को। उन्हें सोचना चाहिए कि उनके पूर्वजों के बलिदान हुए इस देश के लिए। इंदिरा गांधी जी की आत्मा रोती होगी, सोचती होगी कैसा पोता पैदा किया। इंदिरा गांधी ने अपना बलिदान देश की एकता के लिए दिया और उनका पोता देश के, देश को तोड़ने वालों के साथ खड़ा है। कभी चीन के साथ नजर आते हैं, कभी पाकिस्तान के साथ नजर आते हैं, कभी खालिस्तानियों के साथ नजर आते हैं, कभी बांग्लादेश के जिहादियों के साथ नजर आते हैं। तो मुझे लगता है कि rahul Gandhi जी को भारत छोड़ करके कनाडा में, पाकिस्तान में और बांग्लादेश में राजनीति करनी चाहिए।